नमस्कार दोस्तों, मैं दीनदयाल रामावत आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल DD RAMAWAT में स्वागत करता हूं। साथियों, हमारे चैनल में जैसा कि आपको पता है, हर रोज़ पशुओं की कोई ना कोई समस्या, उसका समाधान, उसका उपचार लेके हम प्रस्तुत होते हैं। तो उसी प्रकार से आज एक ऐसी बीमारी के बारे में हम चर्चा करेंगे जो पशुओं में महामारी तो नहीं है, यानी जिससे पशुओं की मृत्यु तो नहीं होती, लेकिन पशुपालक को करोड़ों का नुकसान हो जाता है, यानी जिसमें पशुओं के थन खराब हो जाते हैं, जिसका नाम है थनेला। जैसा कि थन से जुड़ा हुआ शब्द है थनेला, तो इसका नाम थनेला रखा गया है। और दूसरा जो इसका अंग्रेजी में नाम है वो है mastitis, और इसे ग्रामीण भाषा के जो शब्द है उसमें इसको सूगली या ओग्यू भी कहते हैं। सूगली क्यों कहते हैं दोस्तों? क्योंकि ये गंदी जगह पे बैठने से पशुओं में जो इन्फेक्शन फैल जाते हैं उसकी वजह से होती है। और ये जो बीमारी है वो अधिकतर जो ज़्यादा दूध देने वाले पशु हैं उन्हीं में होती है, जिनकी हमें ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो साथियों, इस बीमारी के बारे में मैं इस वीडियो में आपसे पूरी चर्चा करने वाला हूं, तो आइए देखते हैं।
साथियों, कई बार इस बीमारी में पशु का थन बिल्कुल बेकार हो जाता है, जिसमें से दूध निकलना बिल्कुल बंद हो जाता है। जैसा कि इस वीडियो में दिखाया गया है, इस भैंस के लेफ्ट साइड का जो पीछे का थन है उसमें से दूध बिल्कुल निकलना बंद हो गया है और अब ये बीमारी धीरे-धीरे आगे फैल रही है, यानी कि आगे के थन में भी ये इन्फेक्शन होने लग गया है। पीछे का थन जो था वो बिल्कुल बेकार हो गया, अब दूसरे वाले थन में हो रहा है, तो ये इन्फेक्शन धीरे-धीरे पूरे अडर में फैलता रहता है। अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और पास में जो बेल वाला बटन है उसे दबाना ना भूलें।
साथियों, ये जो थनों की बीमारी है यानी थनेला बीमारी है, इस बीमारी की हम पूरी चर्चा जब करते हैं तब पहला हमें ये पता होना ज़रूरी है कि इसके कारण क्या है, यानी ये बीमारी थनेला रोग किस कारण से पशु को होता है। तो साथियों, ये जो रोग थनेला हो रहा है पशुओं में, उनके पीछे कई प्रकार के कीटाणु हैं जिनकी वजह से ये बीमारी हो रही है। और वो कीटाणु कौन-कौन से हैं, उनमें से पहला सबसे ज़्यादा प्रभावी जो कीटाणु है उसका नाम है जीवाणु यानी बैक्टीरिया। और कई बार ये बीमारी वायरस जनित भी होती है, यानी कि विषाणु जनित भी होती है। इसके अलावा तीसरा जो इसका कारण है, तीसरा जो कीटाणु है वो कीटाणु है फफूंद यानी फंगस। और फंगस की वजह से जो भी mastitis होती है वास्तविक रूप में वो बहुत ज़्यादा खतरनाक होती है और उसका ट्रीटमेंट भी बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है, यानी उसमें पशु बहुत कम ठीक हो पाते हैं। इसके अलावा यीस्ट और मोल्ड जो कीटाणु हैं उनकी वजह से भी ये बीमारी होती है।
साथियों, हमें ये भी जानना ज़रूरी है कि ये जितने प्रकार के कीटाणु मैंने बताए हैं, वो कीटाणु पशु के शरीर में, यानी कि पशु की गादी में, अडर में जाएंगे किस माध्यम से। तो साथियों, उनके जाने का जो पहला प्रमुख माध्यम होता है वो किसी भी प्रकार की चोट की वजह से चले जाते हैं, यानी थनों पे या अडर में, टीट पे, कहीं पे भी कोई छोटी मोटी चोट हो, उसकी वजह से ये जो कीटाणु है वो पशु के शरीर में, गादी में पहुंच जाते हैं और mastitis पैदा कर देते हैं। दूसरा जो माध्यम है साथियों इन कीटाणुओं के थनों में घुसने का, वो माध्यम है गंदगी। यानी जहाँ पे पशु बैठता उठता है, जहाँ पे हम पशु का दोहन क्रिया कर रहे हैं, यानी दूध दो रहे हैं, उस जगह को एकदम से अगर साफ नहीं रखा जाएगा, यानी वो जगह अगर गंदी रहेगी, तो ये जो मैंने बताए हैं इतनी प्रकार के कीटाणु, वो गंदगी की वजह से पशु को धोते समय जब पशु के टीट फूलते हैं उस समय वो अंदर चले जाते हैं, या फिर पशु के दूहने के बाद जब पशु के टीट जो है नीचे जो छिद्र होते हैं, टीट के जो छेद होते हैं, वो खुले रहते हैं कुछ समय के लिए, और उस समय जब पशु नीचे बैठ जाता है तो उस समय भी ये कीटाणु है वो गादी में जा सकते हैं और ये इन्फेक्शन पैदा कर सकते हैं। इसके अलावा साथियों, किसी एक पशु के, जैसे कि बाड़े में काफ़ी पशु है, हमारी डेयरी में काफ़ी पशु है, किसी एक पशु के अगर थनेला रोग हो गया है और उस पशु का हमने दूध निकाला है और उन्हीं हाथों से हमने हाथों को जीवाणु रहित नहीं किया है, अच्छी तरह से साफ नहीं किया है, और उन्हीं हाथों से अगर हम स्वस्थ पशु का दूध निकालेंगे तो वो जो बैक्टीरिया उस पशु में थे वो हमारे हाथों के माध्यम से भी दूसरे पशु में जा सकते हैं। या फिर यूं कह लें कि अगर हम हाथों को साफ ना करें, यानी हमारे हाथ गंदे हैं और गंदे हाथों से अगर हम दूध निकाल रहे हैं तो उसकी वजह से भी ये बैक्टीरिया जो है, ये वायरस या जो भी है कीटाणु, वो अडर में जा सकते हैं। साथियों, अगला जो कारण है इसका वो ये भी है कि जब पशु दूध देना बंद कर देता है या कम कर देता है तो उस समय क्या है, दूध कम होने की वजह से हम पशु को छोड़ देते हैं, दूध निकालते नहीं हैं। उस समय भी क्या होता है कि जब दूध हमने एकदम से निकालना बंद कर दिया, कल आधा पौन किलो दूध निकला था और आज आपने बिल्कुल भी नहीं निकाला, तो जो दूध इकट्ठा रहेगा उसकी वजह से भी ये कीटाणु अडर में जा सकते हैं और इन्फेक्शन कर सकते हैं। साथियों, कई बार पशुपालक दूध निकालने का जो निश्चित समय होता है उसमें अचानक से बदलाव कर देते हैं, यानी दूध निकालने में देरी कर देते हैं, उसकी वजह से भी ये इन्फेक्शंस हो सकते हैं। इसके अलावा जब पशु उठता बैठता है और अगर पशु के खुर बड़े हैं उनकी वजह से भी, या दोनों खुरों में मान लो बीच में जगह ज़्यादा है तो उनकी वजह से भी ये जो इन्फेक्शन है वो गादी में हो सकता है। कैसे? जब पशु बैठेगा उठेगा तो कई बार क्या होता है कि जो टीट है वो खुरों के बीच में आ जाते हैं या दब जाते हैं या खुर अच्छी तरह से कटे हुए नहीं है, तो उनके रगड़ लगने से भी ये इन्फेक्शंस यानी ये जो mastitis के कीटाणु हैं वो गादी में जा सकते हैं। इसके अलावा साथियों, अगर बच्चादानी में कोई भी प्रकार की प्रॉब्लम है, मान लीजिए बच्चेदानी में किसी प्रकार का इन्फेक्शन है पशु को, या पशु के जेर गिरने में देरी हुई है, या जेर की वजह से कोई इन्फेक्शन है जो मैंने पिछले वीडियो में आपको बताया था, तो उसकी वजह से भी ये mastitis हो सकता है। इसके अलावा जो अगला कारण है वो काफ़ी हद तक प्रमुख कारण है, और वो कारण है संतुलित आहार की कमी। यानी कि पशु को जो हम चारा, दाना, बांटा, हरा चारा, सूखा चारा सब दे रहे हैं, उसको में अगर संतुलित वो नहीं है, यानी कि कई बार हम हरा चारा उपलब्ध नहीं करवा पाते हैं, तो कई बार हम बंटा सही तरह से संतुलित बंटा नहीं बनाते हैं, तो उसकी वजह से भी ये mastitis होती है। संतुलित आहार जब पशु को नहीं मिलता है तो उसको बराबर कैल्शियम, विटामिन्स और मिनरल्स नहीं मिलेंगे, और इनकी कमी से ये mastitis रोग होने का बहुत बड़ा कारण है। यानी जब ये शरीर में इनकी कमी रहेगी तो किसी भी प्रकार के जो कीटाणु मैंने अभी बताए आपको, वो आसानी से पशु के शरीर में घुस जाते हैं, पशु के अडर में घुस जाते हैं और mastitis पैदा कर देते हैं। इसके अलावा साथियों, पशुओं की कई ऐसी बड़ी बीमारियां भी हैं जिनकी वजह से भी ये mastitis हो जाता है। जैसे ब्रूसेला है, अगर किसी पशु को ब्रूसेला है तो जाहिर है उसको mastitis भी होगा। अगर किसी पशु को गलघोंटू बीमारी हुई है एचएस, तो उसकी वजह से भी कई बार ये mastitis हो जाती है। और ये mastitis ज़्यादातर उन्हीं पशुओं को होती है जो दूध ज़्यादा देते हैं। तो साथियों, ये सभी कारण थे mastitis यानी थनों में जो बीमारी होती है, थनेला जिसको बोलते हैं, उस थनेला के इतने सारे कारण हैं जिनकी वजह से ये जो बैक्टीरिया है, वायरस है या जो यीस्ट है, ये पशु के शरीर में घुस जाते हैं और थनेला बीमारी कर देते हैं। और साथियों, थनेला बीमारी के बारे में मैं आपको विस्तृत चर्चा इसलिए दे रहा हूं क्योंकि ये बीमारी पशुओं की बहुत बड़ी बीमारी है। इसकी वजह से बहुत ज़्यादा नुकसान पशुपालक को उठाना पड़ता है। जैसा कि मैंने शुरू में आपको वीडियो में बताया था कि पशुपालक एक थन खराब हुआ फिर दो हो गया, तो पूरी की पूरी भैंस को रखने का फिर कोई मतलब नहीं रहा। उसके अगर दो थन खराब हो गए तो जो हम चारा बांटा उसको दे रहे हैं वो भी नुकसानदायक होगा पशु के लिए, पशुपालक के लिए आर्थिक रूप से नुकसानदायक होगा। तो साथियों, ये बीमारी बहुत ही भयंकर है। इसके जो लक्षण हैं उनके बारे में भी हम आपको बताएंगे, इसके उपचार के बारे में भी हम आपको बताएंगे और ये जो सारी चर्चाएं हम विस्तृत रूप से करेंगे, लेकिन अगले वीडियो में। इस वीडियो में इतना ही। तो साथियों, हमने आपको पिछले वीडियो में भी बताया था कि अगर आपके पशु के किसी भी प्रकार की समस्या है तो उसका वीडियो बना करके हमें भेजें, हम उसका समाधान आपको तुरंत बताएंगे व्हाट्सएप के माध्यम से। और जो आपकी समस्या है उसको लेकर के हम एक वीडियो बनाएंगे और उस वीडियो को प्रसारित करके हमारे जितने भी दर्शक यूट्यूब पे हमारा वीडियो देखते हैं उनको भी उस बीमारी के बारे में, क्या उसका उपचार करना है, कैसे वो होती है, उसके बारे में उनको भी नॉलेज मिलेगी। तो साथियों, हमारे चैनल पर आप इसी प्रकार से सहयोग बनाए रखें। धन्यवाद।
अगर आपको ये हमारा वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और जो कुछ भी राय है इससे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए। और अगर आपने सब्सक्राइब का बटन नहीं दबाया है तो उसे भी दबा दीजिए। धन्यवाद।